Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. अगर आप ca foundation के एग्जामिनेशन जून 2024 या उसके बाद देने वाले हो सितंबर में या जनवरी 2025 में, ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो भाई जल्दी से बता दो अपने दोस्तों को, भेज दो फाउंडेशन वालों को, क्योंकि अब एग्जामिनेशन देने में आपके लिए लॉ जैसे सब्जेक्ट में बहुत सारा चेंजेस आया है, जहां पे 40% का बीसीआर हट के अब 100% हमारा लॉ का ये सब्जेक्ट हो गया है। सर पहले केस में तो हमें क्वेश्चन पेपर समझ जाते थे कि कैसे कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं, क्या सीक्वेंस में, कितने मार्क्स के, बट अब ये न्यू कोर्स में जो फर्स्ट एग्जामिनेशन जिसकी जून में होने वाली है, वहां पे कैसे पेपर हमें पूछा जाएगा उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक देख लेना। तो रिसेंटली जो ICAI ने एमटीपी होस्ट किया है अपना, वो एमटीपी में एक स्ट्रक्चर बताया और उससे हमको समझ में आ रहा है कि कैसा पेपर पैटर्न एक्सपेक्टेड है एग्जामिनेशन में ऑफ ca foundation law. ठीक है, चलो पहले अगर आप क्वेश्चन देखोगे, क्वेश्चन फर्स्ट आएगा आपके क्वेश्चन पेपर में जो 20 मार्क्स का रहेगा और ये कंपलसरी क्वेश्चन रहेगा। ठीक है, करना तो पड़ेगा ही, इसमें कोई ऑप्शन आपके पास नहीं रहेगा। That means यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स वो लोग पूछ सकते हैं। और ये 20 मार्क्स एक कंपलसरी क्वेश्चन के बाद आपके पास 5 क्वेश्चंस और रहेंगे, question number 2 to question number 6, जिसमें से आपको एनी 4, कोई भी 4 क्वेश्चन करना है तो मैथ्स लगा लोगे, वो भी 20 मार्क्स ईच के रहेंगे। 20 इंटू 4 80, 80 प्लस 20 100 मार्क्स का ऐसा ये पेपर होने वाला है। करेक्ट, 100 मार्क्स का आपका ऐसा पेपर होगा जिसमें क्वेश्चन नंबर 1 कंपलसरी होगा, क्वेश्चन नंबर 2 से 6, 5 क्वेश्चंस में से कोई भी एक क्वेश्चन आप हटा सकते हो, 4 क्वेश्चंस आपको करने हैं और ऐसे आपके 100 मार्क्स बन जाएंगे। सर 20 मार्क्स का कैसा ब्रेकअप होने वाला है? अब जो क्वेश्चन नंबर 1 रहेगा या कोई भी क्वेश्चन रहेगा उसमें दो सिनेरियोज हो सकते हैं। पहला सिनेरियो होगा कि सर 7 मार्क्स का एक क्वेश्चन, 7 मार्क्स का दूसरा क्वेश्चन 14 और 6 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा, ये 6 मार्क्स होगा, 6 मार्क्स का एक क्वेश्चन रहेगा, तो अकॉर्डिंगली आपका 20 मार्क्स का पेपर बन जाएगा। या फिर वो लोग कर सकते हैं कि सर 7 मार्क्स को भी सब क्वेश्चंस में डिवाइड कर दें, मतलब 7 मार्क्स में भी एक क्वेश्चन पूछ लें 4 मार्क्स का, फिर सेकंड क्वेश्चन पूछ लें 3 मार्क्स का। ऐसा भी कर सकते हैं सर, एक क्वेश्चन 7 मार्क्स का पूरा, एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का, एक क्वेश्चन 3 मार्क्स का और एक क्वेश्चन 6 मार्क्स का। ये पेपर पैटर्न आपको लग सकता है। इसके अलावा और कोई परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन मुझे नहीं समझ में आ रहा। जो रिसेंट एमटीपी आया है उसमें यही ट्रेंड देखा गया है। ठीक है, 20 marks each question, total number of question 5, 20 into 5 100। Question number 1 compulsory, question number 1 compulsory. So generally आप देखोगे जो ट्रेंड बताता है क्वेश्चन नंबर 1 में काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स में से वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स डायरेक्टली पूछ लेते हैं, इसलिए कहा जाता है कि भाई कुछ अपन छोड़ नहीं सकते। हो सकता कोई जो ग्रे एरिया है जहां से जनरली क्वेश्चन नहीं आते हो वही कॉन्सेप्ट उठा के उन्होंने क्वेश्चन नंबर वन में डाल दिया हो तो कैसे होगा। मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि 15 मिनट्स जो पहले आपको मिलते हैं पेपर जब आप स्टार्ट करते हो उसके 15 मिनट्स पहले आपको क्वेश्चन पेपर मिल जाता है। You can not write at that point of time, but वो 15 मिनट्स में आप डिसाइड कर सकते हो कि जो पांच क्वेश्चंस है उसमें से कौन से चार आपको करने हैं। दैट मीन्स आप अपने आप की नाप सकते हो कि भाई कौन सा क्वेश्चन में से मेरे को मेजोरिटी ऑफ चीजें नहीं आ रही है, तो उसको आप ऑप्शन में हटा दो। ठीक है, ये प्री Planning करके आप अगर आप एग्जामिनेशन देने जाओगे तो trust me guys first 15 minutes तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर स्टार्ट के 5 मिनट्स में ही आपको समझ में आ कि ये क्वेश्चन मैं नहीं कर रहा तो उसको भी हटा दो, और जो बचे हुए क्वेश्चन जो आप अटेम्प्ट करने वाले हो उसका आप स्क्रिबलिंग कर सकते हो। कुछ प्रोविजंस वगैरह इंपॉर्टेंट है, लिमिट्स इंपॉर्टेंट है, जैसे स्मॉल कंपनी में 440, तो अगर स्मॉल कंपनी का क्वेश्चन है तो एग्जामिनेशन में स्टार्टिंग में आपको याद आ रहा है 440, हो सकता है दो घंटे बाद ना आए, तो आप तभी क्वेश्चन के बाजू में लिख दो 440 का लिमिट। सो ये 15 मिनट्स आप ऐसे यूटिलाइज कर सकते हो और ये पेपर पैटर्न आपका रहने वाला है। अब जो ये एमटीपी आया था उसमें अगर आप मार्किंग स्कीम देखोगे तो उन्होंने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से 32 मार्क्स का पूछा, सेल्स ऑफ गुड्स एक्ट से 21 मार्क्स का पूछा, इंडियन पार्टनरशिप से 20, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट 14, कंपनीज एक्ट से 2013, कंपनीज एक्ट 2013 से 21 मार्क्स का पूछा, इंडियन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क 6 मार्क्स और एलएलपी 6 मार्क्स। यही जो मैंने आपको वेटेज दिया था अपनी बुक में स्टार्टिंग में, उसके अराउंड ये आया हुआ है। सो हाईएस्ट मार्क्स आए हैं 32 इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, 21 मार्क्स सोगा और कंपनीज एक्ट से आए हैं, 20 मार्क्स पार्टनरशिप, नेगोशिएबल 14, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क 6 और एलएलपी 6। ये डिस्ट्रीब्यूशन उन्होंने अपने अभी लेटेस्ट एमटी में निकाला है। ठीक है जी, तो ये पेपर पैटर्न बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन में हमने डिस्कस कर लिया कि ऐसा ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। तो you can expect question number one compulsory ही आएगा, फिर आपके पास ब्रेकअप ऐसा हो सकता है सेवन सेवन सिक्स, या फिर सेवन में भी एक सेवन के भी सब क्वेश्चन वो लोग बना ले फोर थ्री फोर थ्री करके। इसके अलावा कोई अतरंगी पना ICAI आपके साथ नहीं करने वाला है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो अपने फाउंडेशन वाले दोस्तों के साथ शेयर कर देना। All the best.